शिक्षा विभाग के निर्देश पर परसा हाई स्कूल सभागर में प्रखंड शिक्षा पदादीकारी युगल किशोर द्वारा प्रखंड वन अगर पंचायत परसा बजार के सभी प्रधना ध्यप्रकों के साथ बैठक आयोजित की गई बैठक में विद्याले के भवन, बैँच, शोचाले, भवन, चहरदीवारी, खेल, मैदान समेत अन्य बुनियादी सुविधाओं पर चर्चा किया गया चर्चा के उपरांद सभी प्रधान शिक्षकों द्वारा अपनी समस्या का लिखे तावेदन बियों को सौपा गया बैठक का मुख्य उद्देश्य विद्याले में शिक्षकों की कमी का प्रपत्र उपलब्ध कराना था बैठक में एचेम जैंशंकर गुप्ता, विजयेंद्र कुमार सिंत, सत्येंद्र कुमार, अनिल दुबे, विकास कुमार, गजेंद्र कुमार, उमेश राय, उपेंद्र प्रसाद, श्वी चरण प्रसाद, अली हसन, कृष्ण मुरारी, विपिन बिहारी यादव आधी शाम ये दोनों के प्रयाश से बहुत सिख्षक की बीपरशी के द्वारा बहाली हुई है तो किन विद्यालियों में कितने सिख्षकों की जरूरत है उसको ध्यार में रखते हुए परपत्र जिला से डेवलॉप किया गया है उसी परपत्र को भरवाने के लिए आजबाटकता और व सारंग जिला के मरोरा थाना क्षेत्र के तेजपुर्वा चैनपुर दोला के पूर्व वार्थ सदस्य गनेश सिंध को अग्यात अपराधियों ने सर में गोली मार कर हत्या कर दिया और अपराधि आसानी से भागने में सफर रहा घटना की भानक परिजन को नहीं लगी जबकि गनेश सिंध के साथ दो पुत्र सोया था घटना के संबंध में बताया जाता है कि गनेश सिंध खाना खाकर अपने दो पुत्र के साथ सोया था अपराधी की हिम्मत की ताथ है कि एक साथ तीन लोग सोया था उसमें एक की गोली मार कर हत्या कर दिया दोनों कुत्र को भनक तक नहीं लगी घटना की खुलासा तब हुआ जब मुईता गनेश सिंग को जगने में लेट हुई जब परिजन जगाने गए तो देखा की सर से खून निकल रहा है तब परिजन सर से चादर हटा देखा तो सर में गोली लगी हुई है परिजन आनन फानन में मगवरा अस्पताल लाया जहां चिकित सक ने मुद भोशित कर दिया पुलिस घटना स्थल पहुँच परिजनों से घटना की जनकारी लिया पुलिस मामले की चान बिन में जुटी है डी एलिवेन टीवी के लिए भेलदी सिमृत्यून जय तिवारी की रिपोर्ट अब को महालाव्य ने भाग अभी अभी मैं मन करना पर रहा है अब आप अब कर दो आप कि जो आपके शुना आप ही नहीं है और आप निकों रहा है तो जब भाए है तो वोकरा कहला घोवी सब्सक्राइब कलतका रहा है यहाँ वाला पार्टा वाला के तो देखी थी न की जा रहाने ग्यान जोती यहाँ नहीं में पोड़े कर दो कोई बात है जो भागर पुर्वला को कहले है यह को दिन नहीं आता है पत्रकार्ण हो देखी आई हुए